हाय फ्रेंड्स, rasoivibha ki YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे मशरूम से बना हुआ इतना मज़ेदार सब्जी कि इससे पहले तो नहीं खाए होंगे। इसे सिर्फ एक बार बनाकर खा लेंगे तो रेस्टोरेंट, होटल, ढाबा सब भूल जाएँगे। तो आइए देखते हैं। अब यहाँ पे दम मशरूम बनाने के लिए हमने लिया है 500 ग्राम मशरूम और इन्हें हमने पानी से अच्छे से धोकर ले लिया है। तो सबसे पहले इन्हें हम टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो एक मशरूम में हम चार टुकड़े करेंगे। आप चाहे तो इसमें सिर्फ दो ही टुकड़े कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। तो इसी तरीके से हम सारे मशरूम को कट करके तैयार कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पे हमने सारे मशरूम को कट करके तैयार कर लिया है इस तरीके से। तो यहाँ पे मशरूम को ज़्यादा छोटे टुकड़े नहीं करना है, क्योंकि ये फ्राई करने के बाद बहुत छोटे साइज में हो जाते हैं। तो इसलिए इनमें सिर्फ दो ही टुकड़ा करें या फिर चार टुकड़े। अब पैन यहाँ पे गरम है तो इसमें डालेंगे हम दो चम्मच सरसों का तेल। तो सबसे पहले हम मशरूम को फ्राई कर लेंगे। अब इन्हें बहुत अच्छे से इसमें मिला लें। अब इन्हें लगातार चलाते हुए इसमें थोड़ा सा गोल्डन कलर आने तक इन्हें अच्छे से भून लेना है और गैस को मीडियम आंच पर ही रखना है। तो चलिए यहाँ पे मशरूम जो है बहुत ही बढ़िया भुन गई है। बिल्कुल इस तरीके से भूनकर तैयार कर लेना है। ये देखिए। तो अब इन्हें हम निकाल लेंगे। इस सब्जी को आप बनाकर जब खाएँगे तो एक नया स्वाद आपको देखने को मिलेगा। अब वापस इसी पैन में डालेंगे एक चम्मच सरसों का तेल। यहाँ पे आप रिफाइंड ऑयल और बटर भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे लिया है दो मीडियम साइज कटा हुआ प्याज और साथ ही डालेंगे दस बारह लहसुन और हाफ इंच अदरक का टुकड़ा और यहाँ पे लिया है दो सूखी लाल मिर्च। अब सारी चीज़ों को इसमें थोड़ा सा मिला लेना है इस तरीके से। अब डालेंगे इसमें दो मीडियम साइज टमाटर। अब इन्हें भी इसमें थोड़ा सा मिला लेना है इस तरीके से। तो अब इसमें हम डालेंगे दस बारह काजू। इससे सब्जी में बिल्कुल क्रीमी वाला फ्लेवर आएगा। आपको पसंद हो तो डालिएगा, पर इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है सब्जी में। अब यहाँ पे डालेंगे चार पांच हरी मिर्च। तीखा यहाँ पे आप अपने पसंद से एडजस्ट कर लीजिएगा। अब मिर्च डालने के बाद सारी चीज़ों को इसमें लगातार चलाते हुए इसमें थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक भून लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि टमाटर और प्याज सारी चीज़ें बहुत अच्छे से इसमें सॉफ्ट हो गए हैं। बिल्कुल इस तरीके से इनको इसमें पका लेना है, क्योंकि इनको हम ग्राइंड करके इनका पेस्ट बनाएँगे। तो चलिए इन्हें हम फटाफट से इस मिक्सी के जार में डाल देंगे। तो चलिए अब इन्हें हम ग्राइंड करके इनका फाइन पेस्ट बना लेते हैं। तो यहाँ पे पेस्ट जो है तैयार हो गया है। बिल्कुल इसी तरीके से फाइन पेस्ट बना लेना है। अब यहाँ पे पैन अच्छे से गर्म है तो इसमें डालेंगे हम दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। इसकी जगह पे आप बटर और सरसों के तेल भी ले सकते हैं। साथ ही डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा।
और आधा कप बॉईल किया हुआ मटर डालेंगे। यहाँ पे मटर को हमने पहले ही बॉईल करके रख लिया था। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच सब्जी किंग मसाला और एक छोटी चम्मच गरम मसाला, एक छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर। तो इसे हमने कूट कर ले लिया है। आप चाहे तो इसमें पाउडर भी डाल सकते हैं। साथ ही आधा चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा इसमें डालना है हल्दी पाउडर। अब मसालों को अच्छे से मिलाते हुए इन्हें मध्यम आंच पर दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मसाले जो है बहुत ही बढ़िया भुन गई है। अब इसमें ऐड करेंगे काजू, प्याज और टमाटर का भुना हुआ पेस्ट। कटोरे में थोड़ा सा बच गया है तो पानी डाल के निकाल लेंगे। बस पानी थोड़ा सा ही डालना है, ज़्यादा नहीं। अब इन्हें मसालों में बहुत अच्छे से लगातार चलाते हुए मिला लेना है और गैस को बराबर मध्यम आंच पर ही रखना है। तो चलिए इन्हें हमने बहुत अच्छे से मसालों में मिला लिया है और इनमें देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है। तो चलिए अब इसमें हम डालेंगे फ्राई किया हुआ मशरूम। अब इन्हें इसमें बहुत अच्छे से मिला लेना है और लगातार चलाते हुए मध्यम आंच पर इन्हें तीन से चार मिनट के लिए इसमें अच्छे से भून लेना है और इन्हें लगातार चलाते रहना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि सारी चीज़ें बहुत अच्छे से इसमें भून गई है। बिल्कुल इसी तरीके से इन्हें भून लेना है। तो चलिए इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और साथ ही डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया और साथ ही डालेंगे क्रश किया हुआ कसूरी मेथी। सारी चीज़ों को इसमें फिर से अच्छे से मिला लेना है। कस्तूरी मेथी ज़रूर डालिएगा, इससे इसमें बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। तो चलिए अब इसमें हम डालेंगे आधा गिलास पानी। जब आप इस सब्जी को ट्राई करेंगे तो हफ्ते में चार दिन बनवाएंगे, ये मेरी गारंटी है। ये खाने में इतना स्वादिष्ट लगती है और इन्हें बनाना भी बहुत आसान है। और इसकी खास बात यह है कि इन्हें आप दो दिन तक फ्रिज में स्टोर करके खा सकते हैं। अब सब्जी को चार मिनट के लिए कवर करके मध्यम आंच पर पका लेना है। तो चलिए यहाँ पे चार मिनट हो चुका है तो हम कवर को हटा देंगे। तो चलिए यहाँ पे आपका दम मशरूम सब्जी बनके तैयार हो गई है। तो अब हम गैस को बंद करते हैं। मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ कि इस सब्जी की कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसा ही रखना है, इतना ही गाढ़ा, तभी ये सब्जी खाने में अच्छी लगती है। बिल्कुल ऐसा ही रखना है। तो ये लीजिए आपका दम मशरूम सब्जी बनके तैयार है। तो है ना बनाना आसान। इस सब्जी को आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा और पसंद आने पर चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, बाय बाय।